नमस्कार दोस्तों, जय शनिदेव महाराज, जय हनुमान जी। स्वागत है आप सभी का आज के अत्यंत ही महत्वपूर्ण वीडियो में। तो वृश्चिक राशि वालों, तो दोस्तों बहुत लंबी छलांग लगाएगी आपकी किस्मत। जी हाँ दोस्तों, अचानक दहाड़ मारेगी आपकी किस्मत, क्योंकि कल के दिन आपको एक साथ पांच बड़ी इच्छाएं पूर्ण होने वाली हैं। दुनिया सलाम करेगी आपकी किस्मत के आगे। जी हाँ दोस्तों, और साथ में आपको बता दें आपकी कुंडली में एक ऐसे योग का निर्माण हुआ है जिससे दोस्तों आपके ऊपर भगवान हनुमान जी का विशेष कृपा रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपकी जिंदगी में जो भी संकट आ रहे हैं वह संकट को हनुमान जी दूर करने वाले हैं, आपकी बिगड़ी जिंदगी को सुधारने वाले हैं और इन्हीं के कृपा से आपकी किस्मत अचानक छलांग मारेगी। आपकी किस्मत जी हाँ दोस्तों बदल जाएगी, आपके पूरे जिंदगी दुनिया वाले देखते रह जाएंगे और आपकी किस्मत के आगे सलाम करेगी। जी हाँ दोस्तों, इसलिए तो आपको हम कह रहे हैं कि बहुत वर्षों के बाद आपकी कुंडली में आपके ग्राहक गोचर में ऐसा योग का निर्माण हुआ है कि दोस्तों जिस दो देवता एक साथ आपके ऊपर मेहमान है और दोनों देवता बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि जैसी करनी वैसी भरनी, यानी कि जो भी आपके दुश्मन है, जो आपको बर्बाद करना चाहते हैं, उसका कर्म तो बुरा होता ही है, परंतु आप उसे बर्बाद करने के लिए अपना समय को बर्बाद ना करें, क्योंकि दोस्तों आप अपना कर्म को बढ़िया बनाएं, शुद्ध बनाएं, आप कर्मठ बन जाए तो जो आपका दुश्मन है, जो आपको बर्बाद करना चाहता है, वह स्वयं बर्बाद हो जाएगा। भगवान शनिदेव उन्हें बर्बाद कर देंगे। इसीलिए दोस्तों आपको हम कह रहे हैं कि जैसी करनी वैसी भरनी, जो जिसके साथ जैसा करेगा उसके साथ भगवान वैसा ही करेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी के लिए अच्छा कर्म करते हैं तो भगवान आपसे मेहरबान होते हैं, खुश होते हैं और आपकी किस्मत को लिखते हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय चुपके से भगवान शनिदेव जी ने ही आपकी भाग्य को लिख दी है। अचानक बहुत बड़ा छलांग मारेगी आपकी किस्मत और बदल जाएगा आपका पूरा भविष्य। इस बात का हम आपको गारंटी देते हैं। लेकिन इसके लिए दोस्तों आपको आज की इस महत्वपूर्ण वीडियो को अंत तक देखना ही होगा, क्योंकि कल के दिन आपको बड़ी बड़ी खुशखबर भी मिलेगी और लोग कहेंगे वह क्या नसीब है, नसीब हो तो ऐसा दोस्तों अब उम्मीद की नहीं करने जागेगी और धरती में पहली बार ऐसा घटना होगा। इसे एक बार ही सही परंतु अंत तक जरूर देखें, क्योंकि जो आज के इस वीडियो को अंत तक दिखेगा वह व्यक्ति कल मालामाल हो जाएगा। दोस्तों अच्छी तरह से जान को इन्होंने ही स्वयं आपका नया भाग्य को लिख दिया है, तो ऐसे में आखिर आपका नया भाग में क्या लिखा है यह जानने के लिए आज के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपको हम बता दें कि आप बैठे बैठे करोड़पति बन जाओगे, क्योंकि चुपके से भगवान शनिदेव जी ने लिख रहे हैं आपका नया भाग्य। दोस्तों भाग्य विधाता ने आपके लिए बहुत ही सुनहरे मौका लेकर आया है। इसके बारे में अगर आप जानोगे।
तो दोस्तों यकीन मानिए आपके सारे इच्छाएं पूर्ण हो जाएंगे। जी हाँ, क्योंकि बहुत वर्षों के पश्चात भगवान शनिदेव और संकट महाबली हनुमान जी एक साथ इस राशि के जातकों के ऊपर मेहरबान हुआ है। इसलिए दोस्तों आपको हम कह रहे हैं कितना बड़ा मौका जब आपको मिला है तो इसे आप मिस मत कीजिएगा और आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और साथ में दोस्तों आपको हम यह भी बता दें कि अचानक ही इस राशि के जातक का बदला जाएगा भाग्य, क्योंकि चुपके से भगवान शनिदेव लिख रहे हैं आपका नया भाग्य, जहां मित्र आज दोपहर खुशी से आप नाचने लग जाओगे। खुशखबरी सुनकर दिल और दिमाग काम नहीं करेंगे। और दोस्तों आपको बता दें कि मेरा भविष्यवाणी आज तक गलत नहीं हुआ है, जो भी कहूंगा सच ही कहूंगा। आपके ऊपर यह समय भगवान शनिदेव कुछ इस प्रकार मेहरबान है कि आपके सारे कार्य बन जाएंगे, आपकी हर एक इच्छा पूर्ण हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आपका किस्मत घोड़े से भी तेज दौड़ेगी, बैठे बैठे आप राजा बन जाओगे, ऐसा आपकी कुंडली में योग का निर्माण हुआ। जी हाँ मित्रों, परंतु उसके लिए आपको भगवान शनिदेव और संकट मोचन महाबली हनुमान जी को खुश करना होगा, यानी कि कुछ उपाय को करना होगा। तो इसमें आखिर कौन से उपाय को करना होगा हम आपको आज कैसे वीडियो में बता रहे हैं। बस आप आज की इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, जिससे क्या होगा आपका पूरा भविष्य बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपने तो एक बात नोटिस की ही होगी कि किस्मत उसी का साथ देता है जो कभी किस्मत के भरोसे बैठन ही रहता है, जिसको देवी देवताओं पर विश्वास होता है, जिसका अच्छा कर्म होता है, उसके ऊपर हमेशा देवी देवताओं का आशीर्वाद होता है। जी हाँ दोस्तों, परंतु यह समय इस रास्ते के हर एक जातक पर यानी कि आप पर भगवान शनि देव और संकट मोचन महाबली हनुमान जी का विशेष कृपा। दोस्तों हम मानते हैं कि आपके जीवन में यह समय और पिछले समय अंतराल में भी काफ़ी परेशानियां चली आ रही है, काफ़ी दिक्कतों से आप अपनी जिंदगी गुजर रहे हैं। बहुत ज़्यादा कड़ी मेहनत करने के पश्चात आपको सारा काम बन रहा है, लेकिन फिर भी लोग आपके पीछे पड़ जाते हैं जो आपसे जलते हैं। जी हाँ दोस्तों, परंतु फिर भी सारे दुश्मन को आप इग्नोर करके अपने कार्य को करते हैं, मन लगाकर काम करते हैं, लोगों से जलन शल भावना नहीं रखते हैं। जितना आपसे हो सके उतना आप दान पुण्य भी करते हैं और यही यही कारण है कि आपके ऊपर भगवान शनिदेव मेहरबान है, महाबली हनुमान जी भी मेहरबान है और आने वाले समय में आप बैठे बैठे करोड़पति बन जाओगे। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इसके लिए आपको भगवान शनिदेव की कुछ उपाय को जानना होगा था हनुमान जी का मंत्र को पढ़ना होगा, जो कि आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बस आप आज की इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि शनिदेव चल अब आपकी राशि में शुभ योग का निर्माण करने के लिए दंडाधिकारी बदले की अब आपका भाग्य को और आने वाले 24 घंटे के अंदर मिलेगी आपको छह बड़ी खुशखबरी। जी हाँ, और साथ ही में दोस्तों शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, इसके बारे में अपने कल्पना भी नहीं की होगी। जी हाँ दोस्तों, तो इसमें आपको हम बता दें कि आज आपको सत्रह लाख रुपए भी मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, इसलिए तो आपको हम कह रहे कि बैठे बैठे राजा बन जाओगे तथा अब यह सिक्स बड़ी खुशखबरी मिलकर रहेगी और साथ ही में दोस्तों आठ लाख रुपए भी मिलेंगी कल के दिन भगवान शनिदेव और संकट मोचन महाबली हनुमान जी का आशीर्वाद से। जी तो आपको तो इतना पता ही होगा कि सभी ग्रहों में से भगवान शनिदेव को न्यायप्रिय देवता कहा जाता है। दोस्तों वह दंडाधिकारी है और इंसान को उसके कर्मों के हिसाब से दंड देते हैं, यानी कि फल देते हैं। यानी कि दोस्तों शनिदेव महाराज का आपकी राशि में होना आपके लिए अच्छा भी साबित हो सकता है और बुरा भी साबित हो सकता है, क्योंकि यह निर्भर रहता है आपके कर्मों के आधार पर। और आज की ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है क्योंकि गंभीर विषयों पर हम आज चर्चा करेंगे, परंतु आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं कि आज की इस वीडियो को हल्के में मत लेना, वरना बाद में आप बहुत पछताओगे। इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपकी जिंदगी अब बदलने वाली है। पर आपको बता दें कि आज किस वीडियो में हम कुछ ऐसे ऐसे सावधानी के बारे में चर्चा करने वाले हैं, कुछ ऐसे गलत कामों के बारे में बताएंगे जो आप अपनी जिंदगी में कर रहे हैं परंतु आपको वह नहीं करनी है। और साथ ही में दोस्तों वह कौन से सिस बड़े खुशखबरी मिलेगी उसके बारे में भी हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे। और आखिर कल आपको पंद्रह लाख रुपए मिलेगी या फिर नहीं, इसके बारे में भी हम आज किस वीडियो में बात करेंगे। तथा आप शनिदेव महाराज को प्रसन्न कैसे कर सकते हैं उसमें भी हम बताएंगे। और आपके ऊपर शनिदेव महाराज का आशीर्वाद है या नहीं यह कैसे पता कर सकते हैं इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। इसलिए तो दोस्तों आपको हम कह रहे हैं कि आज का यह वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहने वाला है, इसे आप बिल्कुल भी मजाक ना समझे और अंत तक जरूर देखें। तो वृश्चिक राशि वालों दोस्तों कहीं पैसा फंसा हुआ है तो वापसी हो सकती है, साथ ही पिछले कुछ समय से चल रही दुविधा से आज राहत मिलेगी। भविष्य संबंधी फैसले लेने की हिम्मत मिलेगी। आज किसी मूल्यवान वस्तु की खरीदारी होगी। नजदीकी लोगों के साथ मेल मुलाकात के भी अवसर बनेंगे तथा सकारात्मक बने रहे। छोटी छोटी बातों को लेकर अपने अंदर शक वहम जैसी स्थिति न आने दें। व्यर्थ की बातों को दिमाग में रखने से निर्णय भी गलत होंगे। साथ ही वार्तालाप करते समय उचित शब्दों का प्रयोग करें। संबंधों को खराब होने से बचाना आपकी जिम्मेदारी है। व्यवसाय कारोबारी विस्तार संबंधी कोई योजना हाथ में आएगी, पूरी एकाग्रता से उस पर कार्य करें क्योंकि भविष्य में आपके लिए काफी फायदेमंद।
साबित होंगी। व्यवसाय में सहयोगियों की मदद से आप अपने कामों को अच्छे से निपटा लेंगे। सरकारी नौकरी में विशेष जिम्मेदारी मिलने से काम बढ़ सकता है। साथ ही में दाम्पत्य जीवन में प्रेम और शांति बने रहेंगे। प्रेम संबंधों में भी मधुरता आएगी तथा नकारात्मक विचारों की वजह से तनाव रहेगा तथा शारीरिक क्षमता में भी कमी महसूस होगी। योगा और मेडिटेशन अवश्य करें तथा दोस्तों, जिन बातों की वजह से आपको तकलीफ हो रही है उन बातों से खुद को दूर रखने की कोशिश करें। दूसरों की बातों को महत्व देकर निर्णय लेने से तकलीफ हो सकती है। लोगों की अपेक्षाओं का ध्यान रखते समय आप खुद को नजरअंदाज ना करें तथा काम संबंधी निर्णय मन के विरुद्ध हो सकते हैं। फिलहाल इस निर्णय को सकारात्मकता के साथ स्वीकार करना होगा। साथ ही में मित्रों, व्यावसायिक क्षेत्र में आशावादी दृष्टिकोण के साथ कार्यस्थल पर बहुत ऊर्जावान रहेंगे। आप अपने व्यवहार में अत्यधिक सफल होंगे और अग्रा के साथ स्थायी संबंध बनाएंगे। तथा दोस्तों, कॉफी पीना छोड़ दें, खास तौर पर दिल के मरीज। आप खुद को नए रोमांचक हालात में पाएंगे जो आपको आर्थिक फायदा पहुंचाएंगे। आप दोस्तों के साथ बेहतरीन वक्त बिताएंगे, लेकिन गाड़ी चलाते वक्त तो ज्यादा सावधानी बरते। आपका प्रिय आपको खुश रखने के लिए कुछ खास करेगा। जिंदगी में चल रही आपाधापी के बीच आज आपको अपने लिए पर्याप्त समय मिलेगा और और आप अपने पसंदीदा कामों को कर पाने में कामयाब हो पाएंगे। आपको लुस करने के लिए आपका जीवन साथी काफी कोशिशें कर सकता है। आपके घर का कोई सदस्य आज आपसे प्यार से जुड़ी कोई समस्या शेयर कर सकता है। आपको उन्हें उचित सलाह देनी चाहिए तथा बहुत कुछ आपके कंधों पर टिका हुआ है और फैसले लेने के लिए स्पष्ट सोच जरूरी है। आज यदि आप अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जा रहे हैं तो पैसा सोच समझकर खर्च करें, धन हानि हो सकती है। जीवन साथी आपको धूम्रपान की लत से छुटकारा पाने के लिए प्रेरित करेगा। दूसरी बुरी आदतें छोड़ ढलने के लिए भी बढ़िया समय है, क्योंकि जब लोहा गर्म हो तभी वार किया जाता है। अटके कामों के बावजूद रोमांस और बाहर घूमना फिरना आपके दिलो दिमाग पर छाया रहेगा। आप खाली समय में अपने पसंदीदा काम करना पसंद करते हैं। आज भी आप ऐसा ही कुछ करने का सोचेंगे, लेकिन किसी शक के घर में आने की वजह से आपका यह प्लान चौपट हो सकता है। अगर आप वैवाहिक तौर पर लंबे समय से कुछ नाखुश है तो आज के दिन आप हालात बेहतर होते हुए महसूस कर सकते हैं। आज का दिन थोड़ा उबाऊ सकता है, इसलिए कोई रचनात्मक कार्य करके दिन को रोचक बना सकते हैं। और हाँ दोस्तों, आपका बच्चों जैसा भोला स्वभाव फिर सतह पर आ जाएगा और आप शरारती मनोदशा में होंगे। यदि शादीशुदा है तो आज अपने बच्चों का विशेष ख्याल रखें, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते तो उनकी तबीयत बिगड़ सकती है और आपको उनके स्वास्थ्य पर काफी पैसा खर्च करना पड़ सकता है। घरेलू मामलों पर तुरंत ध्यान देने की जरूरत है। आपकी थकी और उदास जिंदगी आपके जीवन साथी को तनाव दे सकती है। घर के छोटे सदस्यों को साथ लेकर आज आप किसी पार्क या शॉपिंग मॉल में जा सकते हैं। वैवाहिक जीवन के कुछ साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, आज आपको इनका सामना करना पड़ सकता है। संभव है कि आध्यात्मिकता की ओर तीव्र खिंचा महसूस हो। साथ ही मुमकिन है कि किसी योग कैंप में जाना हो, किसी धर्म गुरु के प्रवचन सुनने का योग बने या फिर कोई आध्यात्मिक पुस्तक पढ़े तथा दोस्तों प्यार, उम्मीद, सहानुभूति, आशावाद और निष्ठा जैसी सकारात्मक भावनाओं को अपनाने के लिए खुद को प्रोत्साहित करें। एक बार यह गुण आपके अंदर रच बस जाए तो हर हालात में वे खुद ही सकारात्मक तरीके से उभर आएंगे। दिन बहुत लाभदायक नहीं है, इसलिए अपनी जेब पर नजर रखें और जरूरत से ज्यादा खर्चा ना करें। सबको अपनी महफिल में दावत दे, क्योंकि आपके पास आज अतिरिक्त ऊर्जा है जो आपको किसी पार्टी या कार्यक्रम का आयोजन करने की प्लानिंग भी कर सकते हैं तथा यह संपर्क आपके लिए भविष्य में फायदेमंद साबित होने वाले हैं। घर के रखरखाव तथा सब सुविधा संबंधी चीजों की खरीदारी में बेहतरीन दिन व्यतीत होगा। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई से संबंधित कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि भी मिलेगी तथा दोष अपने स्वभाव में अहम की भावना न आने देश की वजह से कुछ बनते हुए कार्यों में विघ्न भी पड़ सकता है। भाइयों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखें। खर्च करते समय अपने बजट का ध्यान भी जरूर रखना है। युवाओं को अपना लक्ष्य हासिल करने में और अधिक मेहनत करनी होगी तथा पैसों से जुड़ी बातों पर अधिक ध्यान देने से व्यक्तिगत रिश्तों में थोड़ा तनाव होने की संभावना है। आज दिन की शुरुआत में निराशा हो सकती है। हर समस्या का हल ढूंढने की कोशिश या जिद ना करें। आपके स्वभाव में आ रहे बदलावों के कारण दूसरों को प्रेरणा मिलेगी और हाँ, कानूनी मामलों में सावधानी रहने की जरूरत है। आज आप विपरीत स्थितियों को दूर कर पाएंगे। रियल एस्टेट डील आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। धार्मिक कार्यों पर खर्च संभव है तथा इस समय गृह स्थिति में सकारात्मक परिवर्तन आ रहा है। रुके हुए कार्यों में गति आएगी। लाभ के नए मार्ग भी प्रशस्त होंगे। किसी नजदीकी रिश्तेदार के यहाँ धार्मिक आयोजन में जाने का निमंत्रण प्राप्त होगा। घर के वरिष्ठ लोगों द्वारा आपको कोई उपहार मिल सकता है। साथ ही मेन दोस्तों, इस बेहतरीन समय का सदुपयोग करें। आलस और सुस्ती हावी ना होने दें। अपनी योजनाओं को कार्य रूप देने के लिए भरपूर मेहनत करें। कभी-कभी अति आत्मविश्वास आपकी परेशानी का कारण बनेगा। बच्चों का उचित मार्गदर्शन करना उनके लिए सहायक रहेगा तथा लापरवाही और लेट लतीफी के कारण कोई जरूरी और महत्वपूर्ण काम अधूरे रह सकते हैं। मार्केटिंग तथा मीडिया से संबंधित कार्यों से दूरी बनाकर रखें। ज्यादातर काम ऑफिस में रहकर ही पूरे करें तो उचित रहेगा। ऑफिशियल गतिविधियां व्यवस्थित रहेंगी तथा जीवन साथी का आत्मविश्वास व सहयोग आपके मनोबल को बनाकर रखेगा तथा आपसी संबंधों में और भी अधिक नजदीकियां आएंगी। मनोरंजक प्रोग्राम भी बनेगा और हाँ, लोग आप पर दबाव डालने की कोशिश करेंगे। आपको अपनी बात पर टिके रहना होगा। बदलती परिस्थिति आपको बेचैन कर सकती है। जिस काम में आप अभी तक असफल हुए हैं उसे आगे बढ़ाने के लिए समय सकारात्मक है। इच्छाओं में बदलाव होगा तथा अपने विचारों में सकारात्मकता बनाए रखने से अपने कार्यों को बेहतरीन तरीके से अंजाम दे पाएंगे। आज किसी दीर्घकालिक लाभ की योजना।
पर भी पारिवारिक विचार विमर्श हो सकता है। पिछले कुछ समय से चल रही किसी चिंता का समाधान मिलने से मानसिक शांति रहेगी। और हाँ, आलस और सुस्ती की वजह से किसी भी काम को टालने का प्रयास ना करें, क्योंकि कोई अप्रिय या अशुभ समाचार मिलने से भी आपकी कार्यक्षमता प्रभावित हो सकती है। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अपना मनोबल गिरने ना दें। विद्यार्थी वर्ग अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें तथा अनुक समय है, आप अपनी योग्यता और मेहनत द्वारा कारोबार में किसी खास काम को आसानी से अंजाम दे पाएंगे। किसी पार्टी के साथ नए प्रोजेक्ट पर कार्य करने के लिए बातचीत शुरू हो सकती है। ऑफिशियल कामों में आपकी मदद की तारीफ होगी। साथ ही में दोस्तों आपको हम बता दें कि कोई व्यक्तिगत कार्य आज संपन्न हो जाने से आप उन गतिविधियों में भी ध्यान दे पाएंगे। घर के बड़े बुजुर्गों की सेवा व देखभाल का पूरा ध्यान रखें, उनका आशीर्वाद स्नेह आपके लिए संजीवनी का कार्य करेगा। घर में किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति के आगमन से खुशनुमा माहौल रहेगा तथा दोस्तों अनावश्यक खर्चों के वजह से बजट बिगड़ेगा। विद्यार्थियों को अपना मन मुताबिक किसी प्रोजेक्ट में सफलता ना मिलने से उदासी रहेगी, परंतु अपना मनोबल बनाए रखें और प्रयासरत रहे। आध्यात्मिक गतिविधियों में कुछ समय व्यतीत करने से आपका मनोबल बढ़ेगा। था दोस्तों व्यवसाय गतिविधियां सामान्य ही रहेंगी। नया काम शुरू करने का उचित समय नहीं है, इसलिए जैसा चल रहा है अभी उसी पर ध्यान दें तो उचित रहेगा, परंतु आर्थिक स्थिति सामान्य रहेगी, इसलिए फिक्र ना करें। ऑफिस में किसी सहयोगी की वजह से दिक्कत आ सकती है। लव पारिवारिक वातावरण खुशनुमा बनाने में आपका विशेष सहयोग रहेगा। प्रेम संबंध मर्यादित रहेंगे और मुलाकात का भी मौका मिलेगा। तथा मित्रों अपनी सेहत का ख्याल रखें। जिन लोगों ने अतीत में अपना धन निवेश किया था आज उस धन से लाभ होने की संभावना बन रही है। अपनी बातों पर काबू रखें, क्योंकि इसके चलते बधे बुजुर्ग आहत महसूस कर सकते हैं। बेकार की बातें करके समय बर्बाद करने से बेहतर है कि आप शांत रहे। याद रखें कि समझदार कामों के जरिए ही हम जीवन को अर्थ देते हैं। उन्हें महसूस करने दें कि आप उनका ख्याल रखते हैं। आज अपने खूबसूरत कामों को दिखाने के लिए आपका प्रेम पूरी तरह खिलेगा। नौकरी बदलना मददगार साबित होगा। अपनी वर्तमान नौकरी को छोड़कर किसी नए क्षेत्र जैसे कि मार्केटिंग व घर में जा सकते हैं, जो आपके लिए बढ़िया रहेगा। घर से बाहर निकलकर आज आप खुली हवाओं में टहलना पसंद करेंगे। आज आपका मन शांत होगा, जिसका फायदा आपको पूरे दिन मिलेगा। आपके आसपास के लोग कुछ ऐसा कर सकते हैं जिसके चलते आपका जीवन साथी आपकी तरफ फिर से आकर्षित महसूस करेगा। और हाँ, आपका ऊर्जा का स्तर ऊंचा रहेगा। आपको अपने अटके कामों को पूरा करने में इसका इस्तेमाल करना चाहिए। आज धन लाभ होने की संभावना तो बन रही है, लेकिन ऐसा हो सकता है कि अपने गुस्सैल स्वभाव के कारण आप पैसा कमाने में सक्षम ना हो पाएं। आप अपने बच्चों से कुछ सबक सीखने वाले हैं। उनकी मासूमियत उनके आसपास के लोगों में स्नेह व उत्साह के बल पर औरों में बदलाव ला सकती है। अपने साथी को भावनात्मक तौर पर ब्लैकमेल करने से बचे। आज आपका मन ऑफिस के काम में नहीं लगेगा। आज आपके मन में कोई दुविधा होगी जो आपको एकाग्र नहीं होने देगी। आज धार्मिक कामों में आप अपना खाली समय बिताने का विचार बना सकते हैं। इस दौरान बेवजह की बहसों में आपको नहीं पड़ना चाहिए। आपकी भागदौड़ भरी दिनचर्या के कारण आपका जीवन साथी खुद को दरकिनार महसूस कर सकता है, जिसका इजहार शाम को होना मुमकिन है। तथा दोस्तों, कड़ी मेहनत के बाद आप जीवन के इस मुकाम पर आए हैं। अभी छोटी छोटी दिक्कतों से हारकर प्रयत्न रोकने की गलती ना करें। अभी आपको लोगों का विरोध मिलेगा, लेकिन आपका समय बदलेगा। आप सही लोगों के साथ जुड़कर लक्ष्य की ओर बढ़ेंगे। तथा जानकारी के लिए आपको यह भी बता दें कि कुछ समय से आप अपनी दिनचर्या और आदतों में बदलाव लाने का प्रयास हैं और इस बदलाव का आपके व्यक्तित्व पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। किसी विशेष समारोह में जाने का निमंत्रण मिल सकता है। विद्यार्थियों को अपने कार्यों में आ रही रुकावटें दूर होने से राहत मिलेगी तथा व्यर्थ की मौज मस्ती और गतिविधियों में समय व्यतीत करने से अपना नुकसान ही करेंगे। वरिष्ठ तथा सम्मानित व्यक्तियों के मान सम्मान में किसी भी तरह की अवहेलना न करें। कोई पत्रिक मसला भी उठ सकता है और जल्दबाजी आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। और हाँ, गतिविधियां बेहतर होंगी, ज्यादातर काम समय पर पूरे हो जाएंगे। मेहनत के मुताबिक फायदा मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों का काम भी आर एच सकता है। अधिकारियों का भी दबाव रहेगा तथा घर का वातावरण सुखद और खुशनुमा बना रहेगा। प्रेम संबंधों को विवाह के लिए पारिवारिक स्वीकृति लेने का उचित समय है। और साथ ही में दोस्तों, दर्द और थकान जैसी परेशानी से राहत पाने के लिए तनाव जैसी स्थिति से दूर रहे। मेडिटेशन अवश्य करें तथा आज सारे काम तेजी से कर सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग भी गलत बातों से ध्यान हटाकर पढ़ाई के लिए जागरूक होंगे। आपकी उदारता कमजोरी हो सर नहीं है, तब तक इस बारे में बातचीत ना करें। आपको मिलने वाले पैसों की चर्चा अन्य लोगों के साथ ना करें। और हाँ मित्रों, आज दिन भर प्रफुल्लता और ऊर्जा बनी रहेगी। अपनी दिनचर्या के कार्यों के अतिरिक्त कुछ और जानकारियां हासिल करने में भी समय व्यतीत होगा। किसी सामाजिक गतिविधियों में आपकी उपस्थिति और विचार सराहनीय रहेंगे। कहीं फंसा हुआ पैसा आज वापस मिल सकता है तथा किसी भी परिस्थिति में संतुलित रहे। कुछ लोग प्रतिस्पर्धा की भावना से आपके प्रति अफवाह फैला सकते हैं, हालांकि इन गतिविधियों का आपके मान सम्मान पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। किसी अनजान व्यक्ति पर विश्वास न करें तथा अपने विचारों को ही प्राथमिकता दे। और इसी के साथ दोस्तों, इन बातों का भी जरूर अपने ध्यान में रखें कि अपनी योजनाओं और इच्छाओं को मूर्त रूप देने का उत्तम समय है। इस समय का उचित सदुपयोग करें। आप में हर कार्य को लगन से करने की ललक रहेगी और अच्छे परिणाम भी प्राप्त होंगे। स्त्री वर्ग विशेष रूप।
से अपने व्यक्तित्व को निखारने में ध्यान देंगी तथा कोई भी विशेष कार्य करने से पहले उससे संबंधित पूर्ण जानकारी हासिल करना बहुत जरूरी है, वरना आपकी मान हानि की स्थिति बन सकती है या आपके सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। जल्दबाजी में किसी से भी कोई वादा ना करें, पहले अपनी सामर्थ्य का ध्यान रखें। तथा दोस्तों उपाय की बात करें तो आर्थिक संकट दूर करने के लिए कनकधारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। इस स्तोत्र का पाठ करने से आपको काफी धन लाभ मिलता है। अगर आप रोज इसका पाठ करने में समर्थ नहीं है तो आपको कम से कम शुक्रवार के दिन कनकधारा का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आप श्रद्धापूर्वक इसका पाठ करते हैं तो आपको जीवन में प्रगति आती है। तथा आज आपका भाग्यशाली रंग है लाल और भाग इसलिए अंक है नाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।